नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। फ्रेंड्स, कई बार महिलाओं के निप्पल में बहुत सारे बदलाव हो जाते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान निप्पल में बदलाव क्यों होते हैं और कई सारी महिलाओं को ये भी लगता है कि निप्पल में बदलाव होने से उनको ये पता लग जाएगा कि उनको क्या होने वाला है, यानी आने वाला बच्चा लड़का होगा या फिर लड़की होगी। सो फ्रेंड्स, आपके लिए ये जानना बेहद इंपॉर्टेंट है। यदि आप भी इन बातों को सोच रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद लाभप्रद साबित हो सकती है। आप इस वीडियो में पूरी बातें ऐसे जानने वाले हैं जो आपको पहले पता नहीं थी। देखिए फ्रेंड्स, निप्पल के आसपास बदलाव होना प्रेगनेंसी के पहले महीने से ही शुरू हो जाता है। इनफैक्ट तभी से जब महिला कंसीव करती है और गर्भधारण हो जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स जैसे ही आपके शरीर में प्रेगनेंसी हार्मोन बढ़ने लगते हैं, एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन बढ़ता है, वैसे ही आपके शरीर में गर्भावस्था में आपका जो लोअर पार्ट होता है, लोअर एब्डोमिनल होता है, यूट्रस होता है, ये जैसे ही बढ़ना स्टार्ट होता है वैसे ही आपके जो ब्रेस्ट होते हैं इसमें कुछ महत्वपूर्ण बदलाव होना शुरू हो जाते हैं। ये इसलिए होते हैं फ्रेंड्स क्योंकि जो भ्रूण है उसके विकास के लिए बाद में आपको जब बच्चा डिलीवर्ड हो जाए उसके बाद उसको फीड करा पाएँ और वो जल्दी करा पाएँ। कई सारी महिलाओं को फीडिंग की प्रक्रिया डिलीवरी से पहले ही चालू हो जाती है, रिसाव होने लगते हैं। कई बार बहुत सारी महिलाओं को जो है येलो येलो कुछ निकलता हुआ दिखाई देता है द्रव्य जैसा उनके ब्रेस्ट से। सो फ्रेंड्स, इसी वजह से जब आप गर्भधारण करते हैं उसी समय से आपके ब्रेस्ट में बदलाव होना बिल्कुल आम बात है, शुरू हो जाता है, जो कि प्रेगनेंसी हार्मोन की वजह से होता है। और जो आपका ब्रेस्ट होता है इसमें कुछ डक्ट होते हैं, मिल्क डक्ट इसे कहते हैं, जो कि बहुत तेजी से बढ़ने लगते हैं और ये डक्ट के बढ़ने की वजह से आपके ब्रेस्ट में स्वेलिंग भी हो जाती है। इसके अलावा जो निपल के आसपास का एलोरा का भाग होता है वो बहुत ही ज़्यादा डार्क दिखाई देता है, क्योंकि शरीर का ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ जाता है और ये जो टिश्यू होते हैं वो पहले से ज़्यादा अति संवेदनशील हो जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स बहुत सारी महिलाओं में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं क्योंकि हर महिला की बॉडी अलग-अलग होती है, हर तरीके की रिस्पॉन्स जो होती है हर एक महिला की अलग-अलग होती है, इसीलिए बहुत सारी महिलाओं को और भी कुछ-कुछ अलग-अलग कॉम्प्लिकेशन देखे जाते हैं। बट हम बात कर रहे हैं ब्रेस्ट के ऊपर। सो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बता दूं कि कई बार आपको स्टार्टिंग में पहले, दूसरे और तीसरे महीने में ब्रेस्ट में काफ़ी ज़्यादा सोरनेस फील हो सकता है, बहुत ज़्यादा आपको सूजन फील हो सकता है, भारीपन महसूस हो सकता है। और सेकेंड ट्राइमेस्टर में आते आते आपको एलोरा, जो कि आपको निपल के आसपास का जो ब्राउन भाग होता है वो ज़्यादा डार्क दिखाई देने लग जाता है। तो ये शरीर के संरचना के ऊपर डिपेंड करता है, आपके हार्मोन्स के कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। जिन महिलाओं में हार्मोन बहुत जल्दी से बढ़ते हैं उन महिलाओं की जल्दी निपल डार्क दिखाई देने लगती है। एक महत्वपूर्ण हार्मोन होता है प्रेगनेंसी जब रुकती है उसके बाद मेलेनिन नाम का, जो कि बहुत सडन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से महिलाओं को पिगमेंटेशन होने लग जाते हैं और इस तरीके के स्किन से जुड़े हुए बदलाव दिखाई देते हैं।
आपको मैं ये भी बता दूं फ्रेंड्स कि जिन महिलाओं में जो मेलेनिन नामक हार्मोन होता है वो ज़्यादा होता है तो ऐसी महिलाओं का कलर भी डल हो जाता है और ऐसी महिलाओं के निपल के आसपास के जो भाग होते हैं, एरिया होता है, वो ज़्यादा डार्क दिखाई देता है। जिनमें मेलेनिन की मात्रा कम होती है उनमें बहुत खास परिवर्तन आपको महसूस नहीं होगा स्किन से जुड़ा हुआ। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि मान्यताएं क्या हैं। जो बड़े बुजुर्गों ने बताया है, जो पुरानी मान्यताएं हैं, उसके हिसाब से अगर निपल के आसपास का कलर ज़्यादा डार्क दिखाई देता है तो आपको बेबी बॉय होने वाला है। अगर इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं दिखाई देता है तो फिर बेबी गर्ल होने वाली है। बट फ्रेंड्स, ये सारी एक मान्यताएं हैं, मन को सुखद सुखी बनाने के लिए बनाई गई हैं और बहुत बार ये कुछ महिलाओं पे सही होती हैं, कुछ पे गलत होती हैं। तो इसी बिहाफ पे ये सारे प्रेडिक्शन जो होते हैं वो 50% तक ही सही हो सकते हैं। ये कोई भी प्रेडिक्शन साइंस बेस्ड या फिर मेडिकल रिसर्चेस बेस्ड नहीं होती हैं। इसीलिए अगर आप में भी ऐसा कोई परिवर्तन हो रहा है तो आप ये अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आपको क्या होने वाला है, लेकिन 100% कभी भी कंफर्म नहीं हो पाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स 100% कभी भी आपको बेबी बॉय या फिर बेबी गर्ल कंसीव करना है या फिर है या नहीं है, ये जानने का तरीका अल्ट्रासाउंड होता है, जो कि इंडिया में बिल्कुल बैन है और ये इलीगल होने की वजह से आप पे बहुत सारे एक्शन भी लिए जा सकते हैं। इसलिए इन झंझटों में ना पड़े। आपका जो एलोरा का कलर होता है ब्रेस्ट का, वो क्यों बदलता है एग्जैक्टली जो कि हमारा मेडिकल साइंस भी बताता है, वो मैंने आपको बता दी। अब दोस्तों एक और चीज़ बता दें कि जब भी आपके ब्रेस्ट में इस तरीके से संवेदनशीलता दिखाई दे रही है, चेंजेस महसूस हो रहा है, तो आपको हमेशा मॉइस्चराइज रखना चाहिए आपकी स्किन को। कभी कभार ये काफ़ी ज़्यादा ड्राई होने की वजह से भी प्रॉब्लम क्रिएट करने लगती है, तो या तो कोकोनट ऑयल लगाइए या फिर हल्का फुल्का मसाज करिए और जितना हो सके रेस्ट करिए, तो बहुत आपके लिए बेनिफिशियल होगा। आप अपने बॉडी को अपने हिसाब से समझ सकती हैं, आप बेटर इसे समझती हैं और अगर फिर भी कोई ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर लीजिए। I really hope ये वीडियो आपके लिए बेहद इंफॉर्मेशन से भरी हुई थी, तो शेयर जरूर करिए, लाइक करिए और चैनल पे यूं ही आगे और भी इंफॉर्मेशन से बनी हुई वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ जुड़ के रहें। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अपना पूरा ख्याल रखिए। टेक केयर फ्रेंड्स, नमस्कार।